नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल sahi trade में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि paytm money में आप intraday trading किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं paytm money app के ऊपर और देखते हैं intraday trading के बारे में। जैसे ही आप paytm money में लॉगिन करते हो, सबसे पहले तो आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाता है, लेकिन आपको वॉच लिस्ट सिलेक्ट करनी है। जो स्टॉक आप इंट्राडे में बाय करना चाहते हो या फिर सेल करना चाहते हो उसे आप वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए, क्योंकि आसानी हो जाएगी वो स्टॉक को वॉच करने में और वहीं से ट्रेड लेने में। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, बहुत सारे स्टॉक वॉच लिस्ट में ऐड करके रखे हैं। इसमें हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से intraday trading की जाती है। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे टाटा मोटर का शेयर ले लेंगे, जो कि लगभग 1.75% यहाँ पे गिरा हुआ दिखाई दे रहा है। जो भी स्टॉक आपको ट्रेड करना है वो अगर तेज़ी में है तो वहाँ पे तेज़ी का ट्रेड लीजिएगा, अगर मंदी में है तो वहाँ पे मंदी का ट्रेड लीजिएगा। क्योंकि अगर आप कॉन्ट्रा ट्रेड लेंगे, एक्सपीरियंस आप नहीं हो और कॉन्ट्रा ट्रेड लेंगे तो आपको वहाँ पे दिक्कत हो सकती है, लॉसेस उठाने के चांसेस हो सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी ये स्टॉक हमें 1.75% लगभग मंदी में लग रहा है, तो हम यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। इंट्राडे में आप दोनों तरीके के ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेल करेंगे स्टॉक को, हायर प्राइस पे सेल करना होता है। फिलहाल तो 8 रुपये नीचे चल रहा है, फिर भी हम यहाँ पे सेल करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि और थोड़ा नीचे आ जाएगा तो हमें यहाँ पे प्रॉफिट होने के चांसेस हैं। तो ये सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ है, ऐसा कोई यहाँ पे एनालिसिस नहीं किया है, लेकिन मेरा आपको राय रहेगी कि आप एनालिसिस के बिना किसी भी स्टॉक में intraday trading ना करें। तो पहले तो हम जान लेते हैं कि टाइमिंग्स क्या होती है। सबको पता है वैसे, फिर भी एक बार मैं बता देता हूँ कि 9:15 के बाद आपको intraday trading की शुरुआत करनी होती है और 3:30 बजे तक का आपके पास वक्त होता है intraday trading के लिए। हर एक ब्रोकर का स्क्वायर ऑफ टाइम अलग होता है। paytm money का स्क्वायर ऑफ टाइम 3:20 है। मतलब आपको जो आपने सौदा डाला है 9:15 बजे के बाद, वो आपको 3:20 से पहले स्क्वायर ऑफ करना होगा। अगर आप खुद से ये सौदा स्क्वायर ऑफ नहीं करते तो आपके लिए paytm money वो जो सौदा होगा उसे स्क्वायर ऑफ कर देंगे, उस ऑर्डर से आप एग्जिट हो जाओगे और आपको एक्स्ट्रा चार्ज उस ऑर्डर के लिए देना पड़ेगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है, 9:15 बजे से लेके 3:30 बजे तक का इंट्राडे का टाइमिंग होता है और उसके बीच में ही आपको intraday ट्रेड करना होता है। उसके साथ साथ जब भी आप intraday trading करते हो तो आपका जो ब्रोकर होता है वो आपको लेवरेज दे देता है, मार्जिन यूज़ करने का आपको मौका मिलता है। मतलब अगर आपके पास 10,000 रुपये है और आपका ब्रोकर आपको 2x या फिर 3x margin देता है, तो आप 10,000 रुपये में 20,000 या फिर 30,000 तक का माल वहाँ पे खरीद सकते हो, उतनी क्वांटिटी आप बाय कर सकते हो। ये आपका ब्रोकर आपको मार्जिन अवेलेबल करके देता है।
तो यहाँ पे हमने देखा कि हमें शॉर्ट करना है, तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, होल्डिंग्स नहीं सिलेक्ट करना है, ट्रेड सिलेक्ट करना है, क्योंकि ट्रेड जो होता है वो इंट्राडे के लिए होता है। तो यहाँ पे आपको फॉर intraday ट्रेड सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट करनी होती है। जैसे मैंने कहा कि आपका जो ब्रोकर होता है वो आपको मार्जिन यूज़ करने का मौका देता है, तो यहाँ पे एक स्टॉक की प्राइस अभी चल रही है 489 रुपीज़, लेकिन अगर आप इंट्राडे सिलेक्ट करते हो तो आप 122 रुपये में ये स्टॉक बाय भी कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो। मतलब शॉर्ट करने के लिए भी उतने ही पैसे देने पड़ेंगे एक स्टॉक के लिए, और बाय करने के लिए भी उतने ही देने पड़ेंगे, तो उतना मार्जिन आपको यहाँ पे मिल जाता है। फिलहाल हम क्या करेंगे, एक ही क्वांटिटी पे आपको दिखा देंगे, क्योंकि ये एजुकेशन पर्पस वीडियो बन रहा है और एनालिसिस भी पूरा हमने किया नहीं है और ऑलरेडी स्टॉक 2% नीचे है। तो बड़े लॉस से छोटा लॉस अगर होता है तो अच्छा है, प्रॉफिट होगा तो छोटा होगा, लॉस होगा तो भी छोटा हो जाएगा। जो भी बिगिनर्स लोग हैं वो यहाँ पे देखें कि इंट्राडे करते वक्त आपको 100 क्वांटिटी उठाने का चांस मिल रहा है, इसका मतलब नहीं है कि आप एनालिसिस के बिना 100 क्वांटिटी उठा दे, वहाँ पे लॉस भी उतना ही हो सकता है। तो बिगिनर्स जो है वो छोटी क्वांटिटी में यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं, पहले प्रैक्टिस कर लें और उसके बाद अगर कॉन्फिडेंस अच्छा खासा बिल्ड हो जाए तो वहाँ पे intraday ट्रेड ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमें सेल प्राइस डालनी होती है, क्योंकि यहाँ पे कस्टम प्राइस का जो बॉक्स है वो टिक किया हुआ है। अब ये मैं अगर अनचेक कर देता हूँ तो यहाँ पे मार्केट के ऊपर मेरा स्टॉक जो है वो सेल हो जाएगा। लेकिन कस्टम प्राइस हमें क्यों सिलेक्ट करना है, ये एक लिमिट ऑर्डर की तरह ही है, सिर्फ यहाँ पे नाम बदल के कस्टम प्राइस दे दिया है। यहाँ पे आप आपकी प्राइस के ऊपर स्टॉक सेल कर सकते हो। मतलब मुझे लगता है कि 490 के ऊपर मुझे सेल करना है तो मैं यहाँ पे 490 टाइप कर दूंगा, एंटर कर दूंगा 490। तो जैसे ही 490 आ जाएगा मेरा ये स्टॉक सेल हो जाएगा और उसके बाद आगे की प्रोसेस हम बताते हैं। तो 122 रुपये लगने हैं मुझे एक स्टॉक सेल करने के लिए। एडवांस ऑप्शन में अगर आप जाते हो, यहाँ पे अगर ये एरो सिलेक्ट करते हो तो आपको कवर ऑर्डर लगाने का मौका मिलता है और Bracket order लगाने का भी मौका मिलता है। कवर ऑर्डर में आप स्टॉप लॉस लगा के काम करते हो, वही Bracket order में आप स्टॉप लॉस और टारगेट दोनों भी लगा के काम करते हो। तो intraday trading जो भी करते हैं लोग वो कवर ऑर्डर या फिर Bracket order के साथ काम करें, ताकि उनका स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो बहुत ज़्यादा लॉस उन्हें ना हो और Bracket order के साथ टारगेट भी उनका अचीव हो जाए। कवर ऑर्डर में आप स्टॉप लॉस लगा के काम करोगे तो आपको जो टारगेट मिलेगा वहाँ पे मैन्युअली ऑर्डर प्लेस करना होगा, वहाँ से मैन्युअली एग्जिट करना होगा। लेकिन कवर ऑर्डर में स्टॉप लॉस आप लगाते हो तो स्टॉप लॉस के लिए अलग से ऑर्डर आपको लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। फिलहाल हम क्या करेंगे, ब्लैंक छोड़ देंगे, कवर ऑर्डर भी नहीं और Bracket order भी नहीं सिलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद हम स्वाइप टू सेल कर देंगे।
ये देखिए हमारा ये ऑर्डर सबमिट हो गया है। व्यू में जाके आप ऑर्डर में देख सकते हैं टाटा मोटर हमने सेल किया है इंट्राडे में 490 के प्राइस पे। अब जैसे ही 490 का प्राइस इस पे आ जाएगा हमारा ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, सक्सेसफुल हो जाएगा और हमारा इस स्टॉक में एंट्री हो जाएगा शॉर्ट साइड में। और जैसे जैसे स्टॉक नीचे आएगा वैसे वैसे हमें यहाँ पे प्रॉफिट मिलता हुआ दिखाई देगा। अगर 490 के ऊपर प्राइस जाना शुरू कर देता है तो यहाँ पे हमें नुकसान होना शुरू हो जाएगा। तो एक सर्टन लिमिट पे हम स्टॉप लॉस हमारा डिसाइड करेंगे और वहाँ पे एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। अब हमने ट्रेड लिया है 12 बज के कुछ 8 मिनट पे, तो 3:20 तक का हमारे पास टाइम है यहाँ पे। अगर 3:20 तक ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होके हमें प्रॉफिट होता है तो हम वहाँ पे एग्जिट कर देंगे। अगर 3:20 पे हमें यहाँ पे लॉस हो रहा है तो भी हम यहाँ पे ऑर्डर एग्जीक्यूट करके एग्जिट कर देंगे, लॉस उठा लेंगे, क्योंकि 3:20 के बाद ऑटोमेटिकली मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और मुझे एक्स्ट्रा पैसे वहाँ पे पे करने होंगे क्योंकि ब्रोकर ने आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दिया है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो वेट करते हैं, देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे एग्जीक्यूट होता है ऑर्डर। फिलहाल हम क्या करते हैं कि मार्केट पे ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देते हैं। मॉडिफाई करना होगा तो कुछ इस तरीके से करना होता है और मॉडिफाई करने के बाद आपको दिखा देंगे कि कैसे ऑर्डर यहाँ पे एग्जीक्यूट। ये देखिए सक्सेसफुल हो गया है हमारा ऑर्डर, सेल कर दिया हमने 489.50 पे। प्रॉफिट एंड लॉस देखना चाहते हो तो यहाँ पे आप पोजीशंस में आके देख सकते हो, कुछ 15 पैसे का हमें लॉस यहाँ पे उठाना पड़ रहा है, 489.85 चला गया है। वेट करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या होता है। 3:20 तक का टाइम तो है अपने पास। तो अगर एग्जिट करना है तो सिंपली इस पोजीशन में जाके आपको स्टॉक के ऊपर क्लिक करना होता है और एग्जिट के ऊपर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप एग्जिट के ऊपर क्लिक कर देते हो, सिर्फ सामने आपके सामने फिर से एक क्वांटिटी का पेज और वो मार्केट या फिर कस्टम प्राइस का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे स्वाइप टू बाय दिखा रहा है क्योंकि पहले हमने सेल किया है, इसकी वजह से बाद में आपको ये बाय करना होगा। इसलिए शॉर्ट करने के टाइम पे ये मत सोचिएगा कि अभी ये बाय क्यों दिखा रहा है, तो पहले आपने सेल किया है इसकी वजह से अभी ये बाय दिखा रहा है। उसके बाद आपको ये टारगेट आने के बाद स्वाइप टू बाय करना होता है, तो आप इस स्टॉक में से एग्जिट हो जाते हो। सेम प्रोसेस आपको करनी होती है बाय करने के टाइम पे। ये हमने शॉर्ट करके आपको दिखाया है। बाय करने के टाइम पे भी सेम प्रोसेस आपको फॉलो करनी है। Cover order, bracket order, same process है, कुछ भी डिफरेंट नहीं है यहाँ पे। इस तरीके से आप यहाँ पे intraday trading कर सकते हो। अभी हमने एक ही क्वांटिटी में आपको दिखाया है क्योंकि ये एजुकेशनल वीडियो है। आप क्वांटिटी बढ़ा के भी काम कर सकते हो। आपका जितना कैश है, जितनी रिस्क मैनेजमेंट है, उतने उसके हिसाब से आप यहाँ पे क्वांटिटी सिलेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल तो इतना ही दोस्तों, ये था intraday trading कैसे कर सकते हैं paytm money में इसका वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।